नमस्कार दोस्तों, मैं किरण, मेरे YouTube channel Kiran's kitchen garden में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
अभिनंदन। तो दोस्तों, यहाँ पर लगी हुई है गर्मियों की सभी तरह की पत्तेदार सब्जियाँ, जो मई के महीने में भी बहुत ही स्वस्थ चल रही है। तो इन्हें लगाया था वन मंथ पहले और अब ये हार्वेस्टिंग के लिए पूरी तरह से तैयार है। तो यहाँ लगी हुई है हरी चौलाई, यहाँ लाल भाजी लगी हुई है और यहाँ पालक की भाजी लगी हुई है। तो दोस्तों, हरी पत्तेदार सब्जियाँ देखने में जितनी खूबसूरत होती हैं, इनकी हरी हरी पत्तियाँ आँखों को जितना सुकून देती हैं, खाने में भी ये उतनी ही स्वादिष्ट होती हैं। हमारी सेहत के लिए यह बहुत ही फ़ायदेमंद होती हैं और पोषक तत्वों से ये भरपूर होती हैं। इनमें विटामिन भरपूर मात्रा में पाई जाती है। तो दोस्तों, हरी पत्तेदार सब्जियाँ जितनी भी होती हैं उनमें विटामिन ए की प्रचुर मात्रा पाई जाती है और इसकी कमी से रतौंधी नामक रोग हो सकती है। हरी पत्तेदार सब्जियों में iron, calcium, vitamin A, B, C सभी तरह के पोषक तत्व पाई जाती हैं। इसके अलावा इसमें फाइबर भी भरपूर मात्रा में पाई जाती है, जो हमारे पाचन तंत्र को सही रखती है। तो दोस्तों, सेहत के लिए पत्तेदार सब्जियां बहुत ही फ़ायदेमंद होती हैं। पत्तेदार सब्जियां गुणों से भरपूर होती हैं, इसलिए इसे अपने गार्डन में ज़रूर लगाइए। गर्मियों के दिनों में और जाड़े के दिनों में पत्तेदार सब्जियां बहुत ही आसानी से लग जाती हैं, लेकिन फरवरी, मार्च, अप्रैल तक ये सब्जियां बहुत ही आसानी से लगती है, लेकिन मई जून के महीने में इसे लगाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, क्योंकि बहुत तेज़ गर्म हवा चलती है और इसकी पत्तियां जो हैं मुरझाने लगती हैं। तो कुछ बातों का ख्याल रखा जाए तो मई जून के महीने में भी पत्तेदार सब्जियां बहुत ही आसानी से लगती हैं। तो दोस्तों, आज मैं आप सबों से यही शेयर करूंगी कि मैं पत्तेदार सब्जियों को कैसे लगाती हूँ और इतनी हरी भरी पत्तेदार सब्जियाँ क्यों हैं गार्डन में। तो चलिए, आप मेरे तरीके से पत्तेदार सब्जियों को लगाइए, आपके गार्डन में भी पत्तेदार सब्जियाँ भरपूर होंगी इतनी गर्मी में भी। तो चलिए वीडियो को शुरू करती हूँ और मैं बताती हूँ वो पत्तेदार सब्जियों को किस प्रकार से लगाती हूँ। पहला काम जो आपको करना है, ग्रो बैग की साइज़ सही रखनी है। मैंने अठारह बाई नाइन इंच के ग्रो बैग का इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों, गर्मियों में जितना हो सके गहरे ग्रो बैग का इस्तेमाल करना चाहिए। ग्रो बैग की गहराई अधिक होती है तो भले ही ऊपर की मिट्टी सूख जाए तो नीचे की मिट्टी में नमी जो है हमेशा बनी रहती है। और थर्माकोल के कंटेनर सबसे बेस्ट होते हैं पत्तेदार सब्जियों के लिए, क्योंकि इसकी तली की मिट्टी कभी भी नहीं सूखती है और मिट्टी में हमेशा नमी बनी रहती है। दूसरा काम आपको करना है, इस तरह से अपने ग्रो बैग्स की तली में चार इंच या पाँच इंच के करीब आपको पत्तियां डालनी है। ये सूखी पत्तियां जो होती हैं कार्बन का स्रोत होती हैं और पोषक तत्वों से भरपूर होती हैं और जब जड़ें यहाँ तक पहुँचती हैं तो उन्हें पोषक तत्व भी मिलती हैं। और इन पत्तियों में जब हम पानी डालते हैं तो पत्तियों में जो नमी एक बार बनती है सुबह में तो शाम तक वो बनी रहती है, क्योंकि ये पत्तियाँ जब एक बार गीली होती हैं तो जल्दी ये सूखती नहीं हैं और काफ़ी लंबे समय तक इनमें नमी बनी रहती है। और जड़ें जब इनमें घुस घुस कर अपना जाल बिछा देती हैं तो पोषक तत्व भी लेती हैं और पत्तियों के द्वारा जो नमी मिलती है उससे ये शाम तक बिल्कुल भी मुरझाती नहीं है और शाम तक ये हरी भरी रहती हैं, तरोताज़ा रहती हैं। तो इस तरह से सूखी पत्तियों का इस्तेमाल अपने ग्रो बैग्स में एक बार ज़रूर से करके देखें। तीसरा काम जो आपको करना है, इसकी मिट्टी नाइट्रोजन युक्त बनानी है, जिसमें नाइट्रोजन की भरपूर मात्रा हो, ऐसी मिट्टी चाहिए। तो दोस्तों, पत्तेदार सब्जियों के अच्छे ग्रोथ के लिए, उसकी शाखाओं के ग्रोथ के लिए, पत्तों को हरा भरा रखने के लिए नाइट्रोजन युक्त खाद की ज़रूरत पड़ती है। तो देखिए, मैं यहाँ पर सिक्सटी परसेंट गार्डन सॉइल ले रही हूँ और फोर्टी परसेंट के करीब मैंने गोबर की खाद ली है। गोबर की खाद में नाइट्रोजन भरपूर मात्रा में पाई जाती है और इसके अलावा इसमें कई सूक्ष्म पोषक तत्व भी पाई जाती हैं। गोबर की खाद की जगह आप वर्मी कंपोस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हो। वर्मी कंपोस्ट भी गोबर की खाद ही होती है जो केंचुओं द्वारा तैयार की जाती है। तो दोस्तों, पत्तेदार सब्जियों के अच्छे ग्रोथ के लिए सिर्फ नाइट्रोजन युक्त खाद की ज़रूरत पड़ती है और किसी खाद की ज़रूरत नहीं पड़ती है। चलिए ग्रो बैग्स में इसमें भरती हूँ। तो देखिए, जो तीन इंच के ऊपर की भाग थी उसमें मिट्टी भर दिया है और ये थोड़ी सी मिट्टी मैंने बीजों के ऊपर डालने के लिए छोड़ दी है। तो दोस्तों, चौथा काम जो आपको करना है, बीज को सही तरीके से लगाना है। तो जितनी भी पत्तेदार सब्जियां होती हैं, सभी के बीज जो होते हैं वो बहुत ही छोटे होते हैं। तो उन्हें लगाने से पहले मिट्टी को जिस ग्रो बैग में आप उन्हें लगाना चाहते हो उसकी मिट्टी को आप पूरी तरह से अच्छे से इस तरह से उसमें पानी डाल दीजिए। और पानी डालने से क्या होगा कि ये मिट्टी जो है अच्छे से सेट हो जाएगी और अच्छे से सेट हो जाएगी तो जो भी बीज हम इसमें डालेंगे, क्योंकि बीज बहुत छोटे-छोटे होते हैं और जो भी बीज हम इसमें डालेंगे वो एक जगह पर स्थिर रहेगी। पानी डालने के बाद ना ये ऊपर आएगी और ना ही मिट्टी में अंदर गहराई में जाएगी। आप जहाँ डालोगे हाफ इंच की गहराई में वो वहाँ सेट रहेगी। तो यहाँ मैं लाल भाजी या फिर हरी भाजी लगा रही हूँ, जिसे मैंने थोड़ी सी मिट्टी में एक मुट्ठी मिट्टी लेकर मैंने उसमें से मिला दिया है। मिट्टी डालने से क्या होगा कि बीज बहुत ही ज़्यादा छोटे हैं, तो जब हम इसे इस तरह से इसे में लगाएंगे तो ये एक दूरी में गिरेंगी, एक स्थान पर ये नहीं गिरेंगी और थोड़ी दूरी दूरी पर गिरेंगी, तो सभी पौधे जो है वो बहुत ही अच्छे से ग्रोथ करेंगे। तो इस तरह से मिट्टी डालकर आप अगर इन्हें छिड़कते हो तो बस एक जगह पर ये नहीं गिरेंगी और इसमें एक दूरी बनी रहेगी और ये पूरे ग्रो बैग्स में फैली रहेंगी। तो चलिए इसे हाफ इंच की लेयर में अब मिट्टी डाल देते हैं। तो हाफ इंच की ही लेयर डालनी है, उससे ज़्यादा आपको नहीं डालनी है। जितनी भी पत्तेदार सब्जियाँ होती हैं उसके बीज जो हैं बहुत ही छोटे होते हैं, तो उनमें बहुत अधिक मिट्टी डालने की ज़रूरत नहीं है। हाफ इंच से कम भी आप डालोगे तो चलेगी, लेकिन आपको ज़्यादा नहीं डालनी है। बहुतों की शिकायत होती है कि बीज अंकुरित नहीं होते हैं, तो वो बहुत गहराई में जाने की वजह से ही नहीं निकल पाती हैं। तो आप ग्रो बैग्स में इस तरह से पानी डालकर उसके बाद फिर बीजों को लगाइए। बीज जो है जहाँ जहाँ है आपने डाला है वो वहीं रहेंगे एकदम स्थिर अवस्था में, और ना ये ज़्यादा नीचे जाएंगी और ना ही ये मिट्टी से ऊपर आएंगी। तो इस तरह से आप बीजों को लगाइए, आपके एक भी बीज खराब नहीं होंगे, सभी बीज जो है बहुत ही अच्छे से अंकुरित होंगी। तो दोस्तों ये है बीज को लगाने के तरीके। पांचवा काम आपको करना है, पत्तेदार सब्जियों में पानी अच्छे से देनी है। तो दोस्तों देखिए, गर्मी के दिनों में विशेषकर मई जून के महीने में तेज़ धूप होती है, इनकी पत्तियां जो है वो झुलस जाती हैं। तो पानी इसमें अच्छे से डालिए, सुबह छः बजे डालिए, शाम के छः बजे डालिए और एक बार दिन के दस बजे डालिए। दस बजे जो आप पानी डालोगे इसमें शाम तक नमी बनाए रखेगी, तो दस बजे एक बार पानी ज़रूर डालें। तो दोस्तों लगाने के तीस दिनों के बाद पत्तेदार सब्जियां जो होती हैं वो हार्वेस्टिंग दे देती हैं। तो आज मैं पहली हार्वेस्टिंग ले रही हूँ इसको, तो चलिए इसे हार्वेस्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ मैंने दो तरह की पत्तेदार सब्जियाँ हार्वेस्ट की, लाल भाजी हार्वेस्ट की है और हरी भाजी हार्वेस्ट की है। तो देखिए पूरे टोकरी भर के मैंने इस तरह से दोनों पत्तेदार सब्जियाँ हार्वेस्ट कर ली है। और हार्वेस्टिंग के बाद भी आपको एक काम करना है। तो देखिए मैंने दो तरह की सब्जियाँ तो हार्वेस्ट कर ली है पत्तेदार। अब इसके बाद मुझे क्या करना है वो मैं बता देती हूँ। तो देखिए इसके बाद मैं गोबर के कंडे की लिक्विड खाद डालती हूँ। इससे पहले भी मैंने हार्वेस्टिंग के लेने से पहले दो या तीन बार डाली है। तो हार्वेस्टिंग लेने के बाद अगर आप इसमें फिर से नई ग्रोथ चाहते हो और जल्दी इसकी ग्रोथ हो तो उसके लिए आप इसमें गोबर की कंडे की लिक्विड खाद डालिए। ये गोबर की खाद जो है वो हम इसमें अभी नहीं डाल सकते हैं, तो गोबर के कंडे की लिक्विड खाद डालिए। ये ठंडी भी होती है और पोषक तत्वों से भरपूर होती है, नाइट्रोजन तो भरपूर मात्रा में है इसमें। तो ये आपके पत्तेदार सब्जियों की फिर से एक बार नई ग्रोथ करेगी और 15 से 20 दिनों में ये फिर से आपको एक बार नई पत्तियाँ जो हैं वो निकल आएंगी और उसकी आप हार्वेस्टिंग ले सकते हो। तो ये काम आपको हार्वेस्टिंग के बाद करनी है और इस तरह से आप दो बार, पहली हार्वेस्टिंग के बाद फिर से दो बार इन पत्तियों को आप हार्वेस्ट कर सकते हो। यहाँ से फिर से नई पत्तियाँ निकलेंगी, उन्हें आप कट कर लीजिए, फिर वहाँ से फिर से नई पत्तियाँ निकलेंगी। तो इस तरह से आपको एक बार लगाने के बाद तीन बार इनसे हार्वेस्टिंग मिल जाएगी। तो दोस्तों इस तरह से पत्तेदार सब्जियों को आप मई और जून के महीने में बहुत ही आसानी से अपने गार्डन में लगा सकते हो। और एक काम करना है आपको, इस तरह से ग्रीन नेट का इंतजाम कीजिए, उसके नीचे पत्तेदार सब्जियां और भी स्वस्थ रहती हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट भी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।